तो प्रश्न है हमारे पास कि देवबंद आंदोलन निम्न में से किस श्रेणी के अंतर्गत आता है? तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा पुनर्जागरणवादी, ऑप्शन डी। कि देवबंद आंदोलन जो है वो पुनर् पुनर्जागरणवादी है। नेक्स्ट प्रश्न, गांधी ने एशियाई पंजीकरण अधिनियम का विरोध किस वर्ष किया था? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी 1906 में। तो गांधी जी ने एशियाई पंजीकरण अधिनियम का विरोध 1906 में किया। नेक्स्ट प्रश्न 1918 में अहमदाबाद श्रमिक हड़ताल की अगुवाई किसने की थी? तो ये की थी ऑप्शन जो सी था, वल्लभ भाई पटेल के द्वारा, सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा जो है ये इसकी श्रमिक हड़ताल की अगुवाई की थी। तो नेक्स्ट प्रश्न कि उन्नीस सौ उनतालीस में अखिल भारतीय राज्य जन सम्मेलन के अध्यक्ष कौन बने? तो इसका सही जवाब होगा option D Jawaharlal Nehru. Next प्रश्न, क्रिप्स मिशन के संबंध में यह कथन किसने कहा? यह एक पोस्ट डेटेड चेक है। तो इसका सही जवाब होगा महात्मा गांधी जी ने कहा था ये, ऑप्शन डी सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न कि मुख्य रूप से बालू और बालू पत्थर से निर्मित चट्टान कहलाती हैं। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी एरिनेसियस, एरिनेसियस। तो उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न कि माउंट कुंजी किस प्रकार की ज्वालामुखी है? तो माउंट फूजी जो है वो ऑप्शन बी होगा सक्रिय ज्वालामुखी। तो माउंट फूजी जो है वो एक सक्रिय जो ज्वालामुखी है, ऑप्शन बी इसका सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न कि वातावरण में आयतन के अनुसार सर्वाधिक प्रधानता वाली निष्क्रिय गैस है तो 23 का ऑप्शन ए आर्गन। नेक्स्ट प्रश्न, वातावरणीय दाब को मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण है। तो वातावरणीय दाब को मापने का जो प्रयुक्त उपकरण है तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी बैरोमीटर। बैरोमीटर के द्वारा जो है वातावरणीय दाब को मापा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न कि समुद्र तट के साथ आमतौर पर किस प्रकार का कोहरा उत्पन्न होता है? तो इसका सही जवाब होगा अभिवाहन कोहरा। अभिवाहन कोहरा जो है वो उत्पन्न होता है। नेक्स्ट प्रश्न, उष्ण कटिबंधों के पूर्णतः बाहर स्थित निम्न में से कौन सा महाद्वीप एकमात्र बसा हुआ महाद्वीप है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी कि यूरोप महाद्वीप तो ये उष्णकटिबंधों के पूर्ण बाहर स्थित जो है यूरोप महाद्वीप एकमात्र बसा हुआ द्वीप है। नेक्स्ट प्रश्न कि इसके दौरान सूर्य और पृथ्वी, चंद्रमा पृथ्वी विपरीत स्थिति में होते हैं। तो जो सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी विपरीत दिशा में होते हैं, किसके दौरान होते हैं? तो इसका सही जवाब होगा पूर्णिमा के दिन। तो सूर्य, चंद्रमा, सूर्य जो है वो चंद्रमा और पृथ्वी के विपरीत होता है पूर्णिमा के दौरान। नेक्स्ट प्रश्न, एक पोषण स्तर से दूसरे तक ऊर्जा का प्रवाह कहलाता है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए, खाद्य श्रृंखला। 28 का सही जवाब होगा ऑप्शन ए। निम्न में से अत्यधिक मात्रा वाले स्थानों में कोहरा एक सामान्य प्रदूषक है। तो इसका सही जवाब होगा सल्फर डाइऑक्साइड, ऑप्शन ए। निम्न में से कौन सा विश्व का सघन जनसंख्या वाला सर्वाधिक व्यापक क्षेत्र है? तो इसमें ऑप्शन जो होगा वो होगा थर्टी का पूर्व एशिया। पूर्व एशिया जो है वो विश्व का सघन जनसंख्या का सर्वाधिक व्यापक क्षेत्र है। वान गोलू झील स्थित है तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी, टर्की में वान गोलू झील जो है वो स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न, निम्न में से कौन सी भारतीय भौतिक विशेषता गोंडवाना लैंड की अवशेष मानी जाती है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, दक्षिण का पठार। नेक्स्ट प्रश्न, माउंट आबू एक छोटा पहाड़ी खंड निम्न में, निम्न के द्वारा अरावली पर्वतमाला से पृथक हुआ है। तो माउंट आबू एक छोटा सा पहाड़ी खंड जो है वो किसके द्वारा जो है वो अरावली पर्वत से पृथक हुआ है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी जो है बनास घाटी। नेक्स्ट प्रश्न, ऊपरी गोदावरी घाटी के उत्तर में स्थित पर्वतमाला कहलाती है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, अजंता पर्वतमाला। नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि जो ब्राह्मणी नदी अपने ऊपर विस्तार में जानी जाती है, अपने ऊपरी विस्तार में क्या जानी जाती है ब्राह्मणी नदी? तो इसका सही जवाब होगा श्री दक्ष, दक्षिण कोयल। तो दक्षिण कोयल के नाम से जानी जाती है ये ब्राह्मणी नदी। नेक्स्ट प्रश्न, भारतीय परंपरा के अनुसार निम्न में से कौन सी प्रथम ऋतु है? तो प्रथम ऋतु सबसे पहले हम बात करें तो ये होगी बसंत ऋतु। तो बसंत सबसे प्रथम ऋतु मानी जाती है भारतीय परंपरा के अनुसार। नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि उत्तर पश्चिम भारत में मानसून लौटना प्रारंभ करता है तो उत्तर पश्चिम तो उत्तर पश्चिम की अगर हम बात करें तो उत्तर पश्चिम ई जो है इस साइड को बोला जाता है, जो ये वाली साइड हुई। तो इसमें जो है वो मानसून लौटना प्रारंभ होता है तो इसका सही जवाब होगा सितंबर में। नेक्स्ट प्रश्न कि लाल मिट्टी में कमी होती है तो किस चीज़ की कमी होती है? तो इसका सही जवाब होगा कि नाइट्रोजन, फास्फोरस और लाइम की, तो सभी तीनों की जो है ये कमी होती है, नाइट्रोजन, फास्फोरस, लाइम तीनों चीज़ों की। नेक्स्ट प्रश्न, निम्न में से किस राज्य में जो है वो मरुस्थली वनस्पति का प्राधान्य है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन जो है डी, राजस्थान। तो मरुस्थली वनस्पति का प्राधान्य है कौन सा जो राज्य है? तो ये है राजस्थान, क्योंकि यहाँ पर मरुस्थल ज़्यादा है। नेक्स्ट प्रश्न, निम्न में से किस राज्य में प्रति व्यक्ति मछली का उपभोग अधिकतम है? तो सबसे ज़्यादा मछली का उपभोग किस जिले में है या सॉरी राज्य में है? तो इसका सही जवाब होगा केरल। तो केरल में जो है वो प्रति व्यक्ति जो मछली का उपभोग है वो सबसे अधिक है, तो ऑप्शन ए इसका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ताओ सिंचाई परियोजना है, तो तवा सिंचाई परियोजना है किस राज्य के अंतर्गत है ये? तो इसका सही जवाब होगा एमपी मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में लीची के उत्पादन में निम्न से कौन सा राज्य अग्रणी है? तो सबसे ज़्यादा लीची का उत्पादन जो है वो बिहार में होता है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन कि टेलीफोन केबल निर्मित होती है, तो टेलीफोन केबल जो निर्मित होती है वो किस जो है एरिया में निर्मित होती है, किस राज्य के एरिया में? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, रूपा नारायणपुर में। तो इसमें जो है टेलीफोन केबल जो है वो निर्मित होती है रूपा नारायणपुर में। नेक्स्ट प्रश्न, निम्न में से कौन सी रिफाइनरी गुजरात के तेल क्षेत्र से प्राप्त कच्चे तेल की रिफाइन रिफाइन करती है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन जो है वो ए। तो इसका सही जवाब है कोयाली। तो कोयाली जो है वो रिफाइनरी गुजरात के क्षेत्र तैल क्षेत्र से प्राप्त कच्चे तेल को रिफाइन करती है। नेक्स्ट प्रश्न, तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है, निम्न में से कौन सा अंतस्थलीय राज्यों में सर्वाधिक शहरीकृत राज्य है? तो शहरीकृत राज्य कौन सा है? तो इसका सही जवाब होगा पंजाब। तो पंजाब सबसे ज़्यादा शहरीकृत राज्य बन गया है। नेक्स्ट प्रश्न, सरकार के संसदीय रूप में राज्य की वास्तविक शक्तियाँ किसमें निहित होती हैं? तो वास्तविक शक्तियाँ जो हैं वो ऑप्शन डी होगा प्रधानमंत्री के नेतृत्व वाली मंत्री परिषद में। तो ये ऑप्शन डी इसका सही होगा, प्रधानमंत्री के जो नेतृत्व वाली मंत्री परिषद। तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि निम्न में से क्या राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में शामिल नहीं है? तो नीति निर्देशक में जो है वो सूचना का अधिकार शामिल नहीं है, बाकी ए, सभी जो है वो शामिल है। तो कार्य का अधिकार, समय कार्य के समान कार्य के लिए समान वेतन और मद निषेध। नेक्स्ट प्रश्न, भारत के उपराष्ट्रपति को कौन चुनता है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, सांसद सांसद सदस्यों से निर्मित एक निर्वाचन मंडल जो है, ऑप्शन सी इसका सही होगा कि जो सांसद सदस्यों से निर्मित एक निर्वाचन मंडल के द्वारा जो है वो भारत के उपराष्ट्रपति को जो है वो चुना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है, केंद्र एवं राज्यों के बीच विवादों के निर्णयों की उच्चतम न्यायालय की शक्ति किसमें अधीन आती है, किस, किसके अधीन आती है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, मूल क्षेत्राधिकार के अंतर्गत। नेक्स्ट प्रश्न कि राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेश किसके अनुमोदन के अधीन होता है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, राज्य विधानमंडल। राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेश किसके अनुमोदन के अधीन होता है? तो राज्य विधानमंडल। नेक्स्ट प्रश्न, भारतीय संविधान में लोक स्वास्थ्य और स्वच्छता विषय शामिल किया गया है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी, राज्य सूची में जो है वो ये शामिल किया गया है। क्या कि जो भारतीय संविधान में लोक स्वास्थ्य और स्वच्छता विषय जो है वो राज्य सूची में शामिल किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न, निम्न में से किस शहरी स्थानीय स्वशासन इकाई का संवैधानिक आधार नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन डी। तो नेक्स्ट प्रश्न, वित्त आयोग का गठन भारत संविधान के किस, भारत के किस अनुच्छेद के अधीन हुआ है? तो इसका जो, तो नेक्स्ट प्रश्न जो ये हमारे पास था, वित्त आयोग का गठन भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अधीन हुआ है? तो इसका सही जवाब होगा कि ऑप्शन जो है वो आपका होगा अनुच्छेद दो सौ अस्सी। तो इसके अंतर्गत जो है ये वित्त आयोग का गठन हुआ है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास अगर हम बात करें कि भारत के संविधान सभा ने कार्य करना प्रारंभ किया था तो कब से प्रारंभ किया था? तो इसका सही जवाब होगा कि जो ऑप्शन ए होगा हमारा 9 दिसंबर 1946। तो 9 दिसंबर 1946 से जो है ये प्रारंभ करना शुरू किया था इन्होंने। नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि किस संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान के नागरिकों के मौलिक कर्तव्य शामिल किए गए? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए, बयालीसवें जो संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा जो है, अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान के नागरिकों के मौलिक कर्तव्य शामिल किए गए हैं। तो बयालीसवें संशोधन के द्वारा जो है ये मौलिक कर्तव्य शामिल किए गए हैं। नेक्स्ट प्रश्न, भारत के द्वितीय विधि अधिकारी के रूप में कौन जाने जाते हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन जो है वो डी, भारत के साल सॉलिसिटर जनरल। तो सॉलिसिटर जनरल जो है वो भारत के द्वितीय विधि अधिकारी के रूप में जाने जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है, भारत के राष्ट्रपति द्वारा आंग्ल भारतीय समुदाय के कितने सदस्यों को लोकसभा के लिए मनोनीत किया जाता है? तो लोकसभा के लिए जो है वो मनोनीत किया जाता है दो सदस्यों को। तो नेक्स्ट प्रश्न कि लोकसभा का सभापति इससे पदनामित हो, होता है? तो इसका सही जवाब होगा कि जो ऑप्शन आपका बी होगा स्पीकर। तो लोकसभा का सभापति जो है वो स्पीकर से पदनामित होता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो भारत की राजकीय भाषा से संबंधित प्रावधान संशोधन किया जा सकते हैं, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी, कम से कम दो तिहाई बहुमत के द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर निम्न में से किस उच्च न्यायालय का अधिकार है? तो इसका सही जवाब होगा कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर किसका जो अधिकार है तो वो है कोलकाता जो उच्च न्यायालय का अधिकार है। नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न कि भारत के राष्ट्रीय आय का आंकलन किसके द्वारा तैयार किया जाता है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। तो नेक्स्ट प्रश्न कि भारत में रेलिंग प्लान किस वर्ष प्रचलन में था? तो रे, रेलिंग प्लान जो था वो था ऑप्शन बी 1978 से लेकर उन्नीस सौ उनासी के बीच में। जनगणना 2011 के अनुसार सबसे कम साक्षर जो था वो राज्य कौन सा है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी। तो सबसे कम साक्षर राज्य कौन सा है? तो बिहार होगा इसका सही। तो नेक्स्ट प्रश्न कि बिहार या यूपी दोनों में से एक होगा, आपने कंफर्म बताना है कौन सा है। नेक्स्ट प्रश्न कि भारत निर्माण प्लान किसके विकास से संबंधित है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी, तो ग्रामीण आधारभूत संरचना। नेक्स्ट प्रश्न कि भारत में गरीबी स्तर किस आधार पर आंकलित किया जाता है? तो इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन सी, घरेलू उपभोग व्यय। नेक्स्ट प्रश्न कि भारत में हरित क्रांति निम्न में से किसके प्रयासों के परिणाम थे? तो इसका सही जवाब होगा हरित क्रांति जो थी वो थे डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन। तो इसका जो सही जवाब है ऑप्शन ए। नेक्स्ट प्रश्न, भारत में सर्वाधिक क्षेत्र में प्रथम हैवी इलेक्ट्रिकल उपकरण निर्माण प्लांट स्थापित किया है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी, दुर्गापुर में। नेक्स्ट प्रश्न, यूरोपियन संघ ने निम्न में से किसे सामान्य मुद्रा के रूप में अपनाया है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। तो कमेंट करके बताना है आपने कि इसका सही जवाब क्या है। तो नेक्स्ट प्रश्न, भारत में कौन सा बैंक केंद्रीय बैंक का कर्तव्य पालन कार्य करता है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन जो है वो होगा आपका सी, कि जो आरबीआई है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, तो ये जो है भारत के आरबीआई बैंक जो है केंद्रीय बैंक का कर्तव्य कर्तव्य पालन कार्य कराता है। तो नेक्स्ट प्रश्न, निम्न में से कौन सा राजस्व खाता भारत सरकार का व्यय का सर्वाधिक महत्वपूर्ण मद है? तो भारत सरकार का व्यय का सर्वाधिक महत्वपूर्ण जो मद है, तो इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन डी, ब्याज भुगतान। नेक्स्ट प्रश्न, तो किस अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संबंधों में तीसरा स्तंभ माना जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक स्तंभों में तीसरा संबंध जो स्तंभ है, स्तंभ मतलब पिलर, तो इसका सही जवाब होगा option C, W T O, World Trade Organization, विश्व व्यापार संगठन जिसको हिंदी में कहा जाता है। तो नेक्स्ट अगर हम बात करें कि साख पत्र तैयार किया जाता है तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, निर्यातक और आयातक दोनों द्वारा साख पत्र। ये आपके जो है वो बिजनेस रिलेटेड कुछ प्रश्न है। मांग इकोनॉमिक्स भी आप इसे बोल सकते हैं, बट बिजनेस से रिलेटेड है ये। मांग निर्माण के लिए क्या आवश्यक होता है? तो मांग निर्माण के लिए आवश्यक होता है कि मांग निर्माण करनी हो तो इसमें जो है वो आपका ऑप्शन बी होगा कीमत। अगर आपकी कीमत लो होगी तो आप उस वस्तु की मांग जो है हाई जाएगी, अगर कीमत जो है वो ज़्यादा होगी तो उस वस्तु की मांग जो है वो कम आएगी। ठीक है, तो ये जो है वो आपका मांग निर्माण के लिए वेरी इंपॉर्टेंट जो फैक्ट है। नेक्स्ट प्रश्न, देश में अपूर्ण बाजार किस से प्रतिबिंबित है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी, यह सभी। तो कीमत जो दृष्टता, साधन अगतिशीलता और विशेषज्ञता में कमी। नेक्स्ट प्रश्न कि केंद्र बाजार के लिए शुद्ध आरबीआई साख से वृद्धि प्रदर्शित करती है, तो इसका सही जवाब होगा आपका 75 का ऑप्शन जो है वो सी, मुद्रा घाटा। तो इसमें जो है नेक्स्ट आपके पास जो ये प्रश्न आते हैं सभी इकोनॉमिक्स से रिलेटेड है। तो इसमें हम ये प्रश्न जो साइंस के हैं, इन्हें साइकिल के पहिए में होती है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, घूर्णन और जो स्थानांतरीय गति दोनों, घूर्णन और स्थानांतरीय दोनों गतियाँ जो है वो साइकिलिंग के पहिए में होती हैं। नेक्स्ट प्रश्न, तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि जो आपका यदि एक पत्थर पृथ्वी की सतह के समांतर फेंका जाता है, इसका प्रत्यक्ष पथ होगा, तो इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन ए, परवलय। परवलय इसका जो है वो सही आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें, उत्तल लेंस को यह भी कहते हैं, तो उत्तल लेंस को कहते हैं कि जो ऑप्शन सी होगा अभिसारी लेंस। उत्तल को जो है वो अभिसारी लेंस भी कहा जाता है। तो नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें, एक्स किरण की डैश में वृद्धि के साथ इसकी भेदन क्षमता में वृद्धि होती है, तो किस चीज़ की? तो इसका सही जवाब होगा आवृत्ति। तो एक्स किरण की आवृत्ति में वृद्धि के साथ भेदन क्षमता में वृद्धि होती है। अधिकांश द्रव ईंधन रॉकेट में ईंधन होता है, तो द्रव ईंधन रॉकेट में ईंधन होता है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, परिष्कृत केरोसिन।
नेक्स्ट प्रश्न, तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है, सूर्य और तारों द्वारा प्राप्त ऊर्जा कहलाती है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी तारकीय ऊर्जा। तो सूर्य और तारों द्वारा प्राप्त ऊर्जा कहलाती है तारकीय ऊर्जा, तारकीय ऊर्जा इसका सही जवाब होगा। नेक्स्ट प्रश्न, फोटोग्राफिक फिल्म में इसकी परत होती है, तो किसकी परत होती है, तो इसका सही जवाब होगा सिल्वर ब्रोमाइड, सिल्वर ब्रोमाइड की जो है वो परत होती है। नेक्स्ट प्रश्न, निम्न में से कौन अस्तबाजी में हरा रंग देता है, तो इसका सही जवाब होगा option B barium chloride. Barium chloride जो है वो अस्तबाजी में जो है हरा रंग देता है। तो नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि बेकिंग सोडा है, तो ये है सोडियम बाई कार्बोनेट, तो इसका जो आपका ऑप्शन डी होगा सोडियम बाइकार्बोनेट। रेयान जो निर्माण में प्रयुक्त कच्चा पदार्थ है, तो इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन डी की प्लास्टिक। नेक्स्ट प्रश्न, ये आपके एट्थ लेवल के जो है प्रश्न आते हैं इसमें साइंस के। निम्न में से कौन सा कीट अपने विकास के दौरान कार्य कायांतरण नहीं है, तो इसका सही जवाब होगा सिल्वर फिश। नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो एपीकल्चर संबंधित है, तो एपीकल्चर संबंधित है मधुमक्खी से। तो नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है कि सांपों के में विष ग्रंथि स्थित होती है, तो इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन बी ऊपरी जबड़े में। किस आपातकालीन किसे आपातकालीन हार्मोन कहा जाता है, तो इसका सही जवाब होगा आपका एडी एड्रेनालिन। तो एड्रेनालिन को जो है वो आपातकालीन हार्मोन कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न, हरित गृह प्रभाव किसके द्वारा होता है, तो इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन ए कार्बन डाइऑक्साइड। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न कि कंकाल और कंगाल युग्म शब्द का अर्थ है, तो कंकाल और कंगाल युग्म शब्द का अर्थ है, तो इसका जो अर्थ है वो है आपका ऑप्शन ए ठठरी और निर्धन। कंगाल का मतलब हुआ निर्धन और कंकाल का मतलब हुआ ठठरी, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए। यथाविधि में समास है, तो मैंने यथाविधि में यथा जहाँ भी लगा हो अव्ययीभाव समास माना जाएगा। अड़े हाथों लेना मुहावरे का अर्थ है कि जो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी झगड़ा लगाना। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न, कूल का उपसर्ग है तो प्रतिकूल, इसका सही जवाब होगा। सुंदर में प्रत्यय है तो सुंदर में जो प्रत्यय है वो है आपका सौंदर्य, और शुद्ध शब्द है तो इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन जो सुंदर का प्रत्यय सौंदर्य, शुद्ध शब्द कौन सा है तो इसका सही जवाब होगा दुर्व्यवस्था, दुराव्यवस्था, तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी। तो नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें, गृहस्थ का विपरीत अर्थ है तो सन्यासी, जो गृहस्थ से त्याग ले ले उसे बोलते हैं सन्यासी, तो इस गृहस्थ का विपरीत सन्यासी। तो नेक्स्ट प्रश्न, प्रत्युत्तर में प्रत्युत्तर में संधि है प्रति जमा उत्तर, तो इस प्रकार से लिखा जाता है, तो इसका ऑप्शन बी सही होगा। तो उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है, तो द क्या है, तो द जो है वो आपका है ऑप्शन बी व्यंजन। स्वर आपके ग्यारह हैं और व्यंजन आपके तैंतीस हैं, टोटल चौवालीस हैं आपके पास स्वर और व्यंजन। तो नेक्स्ट अगर हम बात करें, अंग अंग मुस्कुराना मुहावरे का अर्थ है बहुत प्रसन्न होना। नेक्स्ट प्रश्न, असुर का पर्यायवाची है, तो इसका सही जवाब है इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन डी। असुर का पर्यायवाची आपने बताना है कि क्या क्या हो सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारे पास, हड़प्पा स्थलों की अधिकतम सघनता थी, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी। तो इसमें सिंधु और उसकी सहायक नदियों के मैदान में जो थी वो हड़प्पा स्थलों की अधिक सघनता, मतलब जो ज़्यादा स्थल थे तो ये थे सिंधु और उसके सहायक नदियों के मैदान में, तभी जो है इसे सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है हड़प्पा सभ्यता को। नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो निम्न में से किसी ऋग्वैदिक देवता को कॉस्मिक आर्डर का धारण कहा गया है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी वरुण। तो नेक्स्ट प्रश्न, भारत में सूक्ष्मतम संगमरमर नक्काशी के लिए जा, जाना जाने वाला जैन मंदिर है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी दिलवाड़ा। नेक्स्ट प्रश्न, पालों ने अपनी राजनीतिक शक्ति किनके हाथों गंवाई, तो इसका सही जवाब होगा सेन। नेक्स्ट प्रश्न, भारत में तुर्की साम्राज्य के संस्थापक के रूप में कौन श्रेष्ठ माना जाता है, तो इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन जो है वो शहाबुद्दीन मोहम्मद। नेक्स्ट प्रश्न, किस वर्ष वास्को दा गामा का जहाज़ कालीकट पहुँचा? तो इसका सही जवाब होगा चौदह सौ अठानवे में। ठीक है, तो नेक्स्ट प्रश्न, अकबर की हिंदू विभाज्यता के में किस राजपूत शाखा की प्रधानता थी? तो कछवाहा। थियोसोफिकल सोसाइटी का संस्थापक कौन था? तो इसका सही जवाब होगा option C madam H P Blavatsky. Next प्रश्न, स्लेट इसका स्वरूप है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी कायांतरित चट्टानों का। नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है, निम्न में से कौन सी ओस के निर्माण के लिए आदर्श परिस्थिति नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा जल निकायों में से समीपता। नेक्स्ट प्रश्न, निम्न में से कौन सा सूक्ष्मतम स्थल जात पदार्थ है? तो इसका सही जवाब होगा पक, पंक। नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो चार चारनोजेम मिट्टी किस वर्ग में आती है? तो इसका सही जवाब होगा option A zonal order. Mahabharat पर्वतमाला इसकी पर्वतमाला है, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी लघु हिमालय। नेक्स्ट प्रश्न कि निम्न में से कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती? तो इसका सही जवाब होगा ताप्ती। बाकी जो है गंगा, गोदावरी और महानदी ये डेल्टा बनाती हैं। नेक्स्ट प्रश्न कि वर्ल्ड ब्रस्ट अधिकांश पाए जाते हैं, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी पश्चिमी हिमालय में। नेक्स्ट प्रश्न, निम्न में से किसे सफ़ेद कोयला कहा जाता है? तो इसे जल विद्युत को। नगद फसल में शामिल नहीं है, तो नकदी फसल में कौन सी शामिल नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा आपका ऑप्शन डी गेहूँ। और नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो इसमें नेक्स्ट प्रश्न हमारे पास आता है, युद्धपोत निर्मित होता है, तो ये होते हैं आपका ऑप्शन डी कोची पतो निर्माण में। नेक्स्ट प्रश्न, भारत में संयुक्त संसदीय सत्र की अध्यक्षता कौन करता है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी लोकसभा स्पीकर। और इस वीडियो का जो है नेक्स्ट प्रश्न।
कि जो राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना की गई थी तो इसका सही जवाब होगा सांसद द्वारा पारित अधिनियम द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो उच्चतम न्यायालय के संबंध में निम्न में से कौन सा सत्य है? तो इसमें सही जवाब होगा ऑप्शन बी, यह यह भारत का उच्चतम संघीय न्यायालय है। और यही जो है उच्च न्यायालय के संबंध में एक सत्य कथन है, बाकी ये सभी जो है वो ये इसमें गलत है। नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से किस राज्य में विधानसभा में अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण नहीं प्रदान किया गया? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए, पंजाब। तो नेक्स्ट प्रश्न, निम्न में से कौन सा राज्य सरकारों का एकांतिक अधिकार है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, विक्रय कर। नेक्स्ट प्रश्न की अगर हम बात करें, निम्न में से कौन सा चौदहवें संविधान संशोधन के अधीन नगर पालिकाओं का कार्य नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा चौहत्तरवें संविधान संशोधन। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी, आर्थिक एवं सामाजिक नियोजन। संपूर्ण विश्व के प्रति मानव अधिकार दिवस मनाया जाता है तो इसका सही जवाब होगा दस दिसंबर को जो है ये मनाया जाता है मानव अधिकार दिवस। ट्राइसोम का मुख्य उद्देश्य है तो इसका सही जवाब होगा ग्रामीण युवाओं को स्वरोजगार के लिए प्रशिक्षित करना, ये ट्राइसेम का जो है वो मुख्य उद्देश्य है। साम, समावेशी विकास भारत की पंचवर्षीय योजना में प्रयुक्त वाक्यांश था तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, ग्यारहवीं योजना और बारहवीं योजना, इनमें जो है समावेशी विकास भारत की विकास पंचवर्षीय योजनाओं में प्रयुक्त वाक्यांश जो था था। आरबीआई का प्रथम भारतीय गवर्नर था तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी कि जो सचिंद्र राय थे वो थे भारत के आरबीआई के भारतीय गवर्नर। नेक्स्ट प्रश्न, पद पेपर गोल्ड का अर्थ है तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए आईएमएफ का विशिष्ट आहरण अधिकार एसडीआर। नेक्स्ट प्रश्न, तो इसमें कुछ ये प्रश्न है कि भारतीय उत्पादों को इको मार्क दिया गया है जो ऑप्शन सी होगा इसका पर्यावरण मित्र है। डॉक्टरों द्वारा जांच किए जाने वाले शरीर के हिस्से जैसे आंख, गला आदि पर प्रकाश केंद्रित करने के लिए हेड मिरर के रूप में किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी, अवतल दर्पण।
इसके बाद जो है कुछ प्रश्न और हैं, तो इसमें है कि नाभिकीय रिएक्टर में न्यूट्रॉन के अवशोषण के लिए किस पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही जवाब होगा कॉडमियर, कॉडमियम। ठोस कार्बन डाइऑक्साइड कहलाता है तो ये कहलाता है ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। और मानव शरीर में ग्लाइकोजन संचित होता है तो इसका सही जवाब होगा गल ग्लाइकोजन संचित होता है तो इसका सही जवाब होगा यकृत में। तो दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट कर कर जरूर बताना है आपने। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर बेल आइकन आपने जरूर प्रेस करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।